साथियों, फिर से एक बार आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। तो फाइनली दोस्तों, यहाँ पे जो है बीटीएससी के वेबसाइट पे ये फाइनल आप लोग नोटिस देख पाइएगा, जो कि अब हर मामले से पुष्टि हो चुकी है कि जो आप लोग के रिजल्ट जारी होने वाले हैं। यहाँ पे आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये जो नोटिस देख रहे हैं आप, यहाँ देखिए, ऐसे मैंने इन दोनों ही नोटिस को, जो कि डिग्री डिप्लोमा वाला और आईटीआई में एनसीबीटी एससीवीटी वाला, दोनों ही नोटिस हम यहाँ अपलोड कर दिए हैं अपने Telegram ग्रुप में। और यहाँ पे आपको बीटीएससी की भी साइट पे हम दिखाएंगे तो यहाँ देखिए नोटिस डाल दिया जा चुका है। देखिए चार नंबर यहाँ देखिए और डेट देखिए आज की ही डेट में डाला गया है। जब मैं भी वीडियो बनाया था, इसके पहले दो वीडियो बनाया था। देखिए यहाँ पे आ, ये पहले तो ये फेक है कि क्या है रियल, ये पता नहीं चल रहा था। उसके बाद फिर यहाँ पे पूरा जब कंफर्म हुए तो हमने आपको अपडेट दिया। अब थर्ड अपडेट जो इसमें स्पष्ट रूप से इस नोटिस में बोल दिया गया है कि किस तारीख को आपका रिजल्ट आने वाला है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए। तो यहाँ पे देखिए बारह तारीख के आज की डेट में देखिए नोटिस जारी किया गया है और यहाँ पे भी आईटीआई वाला और डिग्री डिप्लोमा वाला दोनों ही यहाँ पे देखिए ITI instructor का यहाँ पे जारी कर दिया गया है बारह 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 मतलब आज के डेट में। अब नोटिस क्या है, ठीक है, तो ये नोटिस के लिए तो आपको Telegram ग्रुप में जुड़ जाइएगा, यहाँ पे नोटिस ले लीजिए। ये क्या नोटिस दिया गया देखिए यहाँ पे मैं डिग्री डिप्लोमा पहले दिखा देता हूँ, उसको फिर वो आईटीआई वाला दिखा दूँगा। देखिए दिया गया यहाँ पे, और ये कल ही हालांकि ये था नोटिस आया हुआ था बट अपलोड नहीं था। तो एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख, आठ तारीख और नौ तारीख जो कि जनवरी माह का है, इसमें डिग्री डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स का एग्जामिनेशन हुआ था, एग्जामिनेशन हुआ था। तो उसका जो परीक्षा है जो हुआ था उसका जो रिजल्ट है वो देखिए प्रकाशित किया जाएगा। इसके पहले जो है था कि किया जा चुका है, तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस करके अपलोड किया गया है। मैंने आज जैसे आपको पहले वीडियो में बना बताया था कि कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण जो है थोड़ा सा विलंब हुआ है। जैसा कि आशंका था कि आज नाइन्टी परसेंट प्रबल चांसेस था इस नोटिस आने से पहले कि आज ही जारी हो जाए, बट एक परसेंट दस परसेंट ये भी था कि हाँ अगर कल के डेट में भी आए। तो तेरह तारीख का यहाँ पे फाइनली डेट भी मेंशन कर दिया गया है। यहाँ पे साफ साफ आप लोग जैसे देख पाइएगा, देखिए तेरह तारीख, तो दिनांक तेरह छः के देखिए तेरह छः से लॉगिन करके आप जो है अभ्यर कर अभ्यर्थी अपना अंक क्या क्या देख पाइएगा, तो अंक देख पाइएगा, अपना मतलब मार्क्स देख पाइएगा। दूसरा क्वालिफाई है या नॉन क्वालिफाई है, नॉट क्वालिफाइड, क्वालिफाइड है या नहीं है, वो चीज़ का भी जानकारी आपको पता चलेगा। तो कल से भाई, कल तेरह तारीख है, कल से ही आपको पता चल पाएगा कि आपका रिजल्ट क्या हुआ, क्वालिफाई किए या नहीं किया और कितना नंबर आपने ऑब्टेन किया, वो दोनों ही चीज़ पता चलेगा। एक दूसरी बात यहाँ पे और भी चीज़ें क्या क्या दी गई है, देखिए जो यहाँ पे नोट नंबर वन में यहाँ दिया गया है कि जो भी सीबीटी में आपने अंक स्कोर किए हैं उसी के आधार पर उसी के आधार पर क्वालिफाई और नॉट क्वालिफाई जो है बताया जा रहा है। ऐसा आप नहीं समझिएगा कि आपका सीआईटीएस का स्कोर कार्ड, एकेडमिक्स का स्कोर कार्ड, जो गेस्ट वाले हैं उनका मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट वाले हैं उन लोगों का जो है एक्सपीरियंस का जोड़ करके इन सबको जोड़ करके क्वालिफाई नॉन क्वालिफाई बता रहे नहीं, अभी जो है सिर्फ सीबीटी में जो आपने अगर मिनिमम जो क्वालिफाइंग नंबर है उसको क्वालिफाई कर कर लिए उससे अबव लाए हैं तो ऐसी स्थिति में आपको क्वालिफाई दिखा देगा। जैसे कि आपको मैं यहाँ दिखा भी दूँ, जैसे ये देखिए यहाँ पे मैं यहाँ दिखाऊँ आप लोगों को, एक सेकंड, ये देखिए जैसे कि क्या है कैटेगरी, कैटेगरी में एस सी एस टी जो या फिर फीमेल बॉयज़ लड़के अगर एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं या फीमेल कैटेगरी जो भी हैं, फीमेल कैटेगरी कोई भी कैटेगरी से हैं, जनरल ओबीसी ये सब कोई भी कैटेगरी से हैं, फीमेल अगर आप हैं, लड़की हैं, तो आपको 33% स्कोर करना, मतलब कि 100 नंबर का एग्जाम हुआ था तो उसमें 33 नंबर अगर आप ले आए हैं, 33 से 33 या 33 से अबव ले आए हैं तो आप क्वालिफाई कैटेगरी में जाइएगा, आपका रिजल्ट में मार्क्स दिखेगा और वहाँ पे क्वालिफाई करके लिखा हुआ मिलेगा, सेलेक्टेड लिखा हुआ दिखाई देगा। बीसी कैटेगरी के जो भी ये हैं, मतलब कि बैकवर्ड क्लास के जो भी कैंडिडेट जो कि मेल कैटेगरी में आते हैं बिहार राज्य के, उनको सैंतीस percent, thirty seven percent backward class, और ओबीसी वाले जो हैं उनको पैंतीस परसेंट, थर्टी फाइव, मतलब कि 100 में 35 नंबर अगर आप लाए हैं या उससे अबव लाए हैं तो क्वालिफाई में जाइएगा। और जनरल कैटेगरी चाहे आउटसाइड स्टेट या बिहार स्टेट के जनरल कैटेगरी कैंडिडेट्स, उनको 40 नंबर अगर आप लाए हैं, 40 या 40 से अबव लाए हैं तो आप क्वालिफाई के कैटेगरी में चले जाइएगा, ठीक है, मतलब आपका सेलेक्टेड में जाएगा नाम। बट सेलेक्टेड का मतलब ये नहीं है कि आपका सिलेक्शन फाइनल हो गया, उसके बाद डीवी होगा, डीवी के बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और सीट के अकॉर्डिंग कितने बच्चे हैं उसके अकॉर्डिंग ही जो है आपका फाइनल मेरिट लिस्ट जब निकलेगा उस टाइम में हो पाएगा, ठीक है। तो अभी सिलेक्टेड का मतलब ये नहीं कि हंड्रेड परसेंट आपको सिलेक्शन मिल गया, खैर बट ये जो मिनिमम अभी जो स्टार्टिंग स्टेज है उसमें अगर कोई नॉट क्वालिफाई हो गया तो, तो रेस से आउट हो गया, चाहे वो सी I T S किया है या नहीं किया है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो अभी सी बी टी का सबसे इंपॉर्टेंट, सी बी टी में आप क्वालिफाई कर गए हो और जो भी कर, जो भी आ, कर जाएंगे <clears throat> उन सभी को मेरे तरफ से बहुत बहुत बधाई। तो यहाँ देख लीजिए, ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट में ये कहा है जो भी सीबीटी में क्वालिफाइड कैंडिडेट्स होंगे उन सभी को जो भी डॉक्यूमेंट्स उन्होंने अपलोड किया है उन सभी डॉक्यूमेंट्स का एक बार जो है अगर उसमें कुछ गलती है तो वो उनको एक बार सुधार करने के लिए जो है ऑनलाइन आपत्ति दर्ज करने के लिए एक बार डेट निकाला जाएगा। वो डेट में अगर आपको लगता है चेक कर लीजिएगा जो भी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स उनके लिए सिर्फ, कि अगर कुछ आपको अपलोड करने में गलती हुआ है, कुछ मार्क्स डालने में गलती हुआ है, तो ऐसी स्थिति में वहाँ पर सुधार आप कर सकते हैं। पॉइंट नंबर दो हो गया। पॉइंट नंबर तीन क्या है? पॉइंट नंबर तीन में कहा गया है कि वही कि जब आपको उसके बाद मतलब ये जब आपत्ति वगैरह हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद फिर सीबीटी में योग जो भी क्वालिफाइड अभ्यर्थी होंगे मैं विज्ञापन के कंडिका तीन, तीन, तीन दो के शर्त के अनुसार कोटिवार मेगा क्रम मेगा, मेगा क्रमानुसार अभ्यर्थियों के द्वारा द्वितीय चरण के लिए दस्तावेज, उसके बाद फिर second stage of documents verification होगा, ठीक है, second stage of documents verification के लिए बुलाया जाएगा। इस केस में क्या होगा, बुलाया जाएगा और उसके बाद फिर जो है उसके लिए अलग से सूचना जो है प्रकाशित की जाएगी, वो भी नोटिस जारी किया जाएगा। तो फिलहाल के लिए तो ये चीज़ें हैं, अपडेट्स में यही है, अधिक यही सेम टू सेम जो कंडीशन आपको बता रहे हैं यही हूबहू जो है इस नोटिस के बारे में भी हम आपको बता दें। ये देखिए, ये वाला तेरह चौदह का जो नोटिस है इसमें देखिए एस का एग्जाम जो कि छः फरवरी को हुआ था और सात, आठ, नौ, सोलह जो है ये सितंबर में जो हुआ था, ये आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए, मतलब कि जो एनसीवीटी कैंडिडेट्स वाले उनके लिए। तो इनका भी देखिए तेरह छः के ही रिजल्ट आने वाला है और इनके लिए भी वही टर्म्स एंड कंडीशन जो तीन पॉइंट्स है वो जो हम अभी समझाए थे वही रहने वाला है, ठीक है। तो ये बहुत ही गुड न्यूज़ है कि तेरह तारीख मतलब कल के डेट में आप लोगों को लगभग नौ बजे दस बजे के टाइम से आप लोगों को स्कोर और रिजल्ट क्वालिफाई नहीं है, ये चीज़ें पता चल जाएंगी, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर कुछ डाउट्स है तो आप लोग कमेंट्स में पूछ सकते हैं और जो है आ, मैं भरपूर सहयोग करना करने की कोशिश करूंगा। दूसरी बात कि चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, कल के जो भी अपडेट्स आएंगे आप तक मैं पहुंचा दूंगा, ठीक है। और जो है यहाँ पे ये रहा मिनिमम क्वालिफाई कि जितना पे आपका सिलेक्शन होना है। तो गर्ल्स कैंडिडेट के लिए तो बल्ले बल्ले है, जो भी जो भी फीमेल कैंडिडेट्स हैं, क्योंकि मात्र तैंतीस नंबर अगर वो लाई होंगी सौ में तैंतीस नंबर, तो उनका selection qualify first stage clear. और फर्स्ट स्टेज क्लियर किया उनका समझिए कि ऑलमोस्ट उनको जॉब भी लग जाएगा। बाकी रहा और सब कैंडिडेट्स बॉयज़ में तो एस टी एस सी तैंतीस नंबर है, बी सी के लिए सैंतीस, ओ बी सी पैंतीस और जनरल चालीस, ठीक है। फाइनल फाइनल मेरिट लिस्ट हालांकि सी बी टी का भी स्कोर जुड़ेगा और बाकी चीज़ों का भी स्कोर जुड़ के फाइनल बनेगा। तो खैर फिलहाल के लिए तो क्वालिफाई होना जरूरी है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा दोस्तों के बीच ग्रुप्स में। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपसे का।